हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रवि और आप सभी का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Ravi study GK पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए January से अप्रैल 2024 के जो टॉप 888 क्वेश्चन करवा रहा था उसका वीडियो लेकर आया हूं। फ्रेंड्स, इस पार्ट में मैं आपको 445 से 888 क्वेश्चन तक करवाने वाला हूं। आप सभी को बताना चाहता हूं, पार्ट वन मैं करवा चुका हूं ऑलरेडी, अगर आपने वो नहीं देखा है उसमें मैंने एक से लेके चार सौ चौवालीस क्वेश्चन तक करवाए हैं। फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन आपको मैं करवा रहा हूँ ना इस पार्ट में, सभी के सभी क्वेश्चन एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। पूरा का पूरा चार महीने का आपका रिवीजन होने वाला है January से अप्रैल तक का, और एग्जाम में आपको डायरेक्टली ज़्यादातर क्वेश्चन इस वीडियो से देखने को मिलने वाले हैं। तो आप दोनों पार्ट एग्जाम से पहले अच्छे से देख लेना, आपका पूरा का पूरा रिवीजन हो जाएगा बहुत ही कम टाइम में। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं पहले क्वेश्चन से, और आपको बताना चाहता हूँ ये चार सौ पैंतालीसवां नंबर क्वेश्चन है। ठीक है, पहला क्वेश्चन करवाने से पहले आप सभी को एक गुड न्यूज़ देना चाहता हूँ कि जो मेरी डेली Current Affairs की क्लास है वो आ चुकी है current affairs by Ravi YouTube channel के ऊपर। ठीक है, डेली के मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट बीस क्वेश्चन करवा रहा हूँ हंड्रेड परसेंट रिजल्ट के लिए। पहली यूट्यूब की ऐसी क्लास होगी है जहाँ पे बीस क्वेश्चन डेली के पढ़ाए जाते हैं हंड्रेड परसेंट रिजल्ट के लिए। तो आप Current Affairs by Ravi पर जाके अपने Ravi Sir की क्लास ले सकते हो डेली Current Affairs की, सुबह छः बजे वीडियो आती है। तो चलिए अब हम स्टार्ट कर लेते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है हमारा, जी सेवन शिखर सम्मेलन दो हज़ार चौबीस कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा इटली के फसानो में जी सेवन शिखर सम्मेलन दो हज़ार चौबीस का आयोजन किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसे फिर से भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई का डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाता है टी रविशंकर को फिर से भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई का डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया गया है। और आपको बताना चाहता हूँ आरबीआई के प्रेजेंट में गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, विश्व साइबर अपराध सूचकांक 2024 में भारत का क्या स्थान है? आंसर हो जाता है भारत का स्थान है दसवां। शीर्ष तीन देश देख लेते हैं, रूस नंबर एक पे है, यूक्रेन नंबर दो पे, चीन नंबर तीन पर है विश्व साइबर अपराध सूचकांक 2024 में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, वर्ष 2024 में एटीपी रैंकिंग इतिहास में नंबर एक का स्थान हासिल करने वाले दुनिया के सबसे उम्रदराज खिलाड़ी कौन बन गए हैं? नोवाक जोकोविच। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, छब्बीसवीं विश्व ऊर्जा कांग्रेस 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? आंसर हो जाता है नीदरलैंड के रोटरडैम में। और 2024 की थीम क्या है? लोगों और ग्रह के लिए ऊर्जा को नया स्वरूप देना। इंग्लिश में होगा redesigning energy for people and planet. Next है, पहले गल्फ यूथ गेम्स 2024 का उद्घाटन समारोह कहाँ पर हुआ है? आंसर हो जाता है दुबई में। दुबई, संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में पहले गल्फ यूथ गेम्स 2024 का उद्घाटन हुआ है। थीम क्या थी? हमारी खाड़ी एक है, हमारे युवा आशाजनक है। इंग्लिश में होगा our Gulf is one, our youth are promising. Next है, मैल्कम आदिशेषिया पुरस्कार 2024 के लिए किसे चुना गया है? आंसर हो जाता है सुरेंद्र एस जोधका को मैल्कम मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2024 के लिए चुना गया है। नेक्स्ट है हमारा question, astronautical society of India यानी कि एएसआई द्वारा स्थापित आर्यभट्ट पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाता है पावुलूरी सुब्बा राव। पावुलूरी सुब्बा राव को आर्यभट्ट पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, पहले स्वदेशी रूप से डिज़ाइन और विकसित क्रैश फायर टेंडर की डिलीवरी किस संगठन को मिली है? आंसर हो जाएगा भारतीय वायु सेना को। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉनिक्स एवं मैकेनिकल इंजीनियर्स यानी कि ईएमई के तैंतीसवें महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा जनरल जे एस सिदाना को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किसे चेन्नई के प्रतिष्ठित वेल्स विश्वविद्यालय ने डॉक्टरेट की मानक उपाधि से सम्मानित किया है? आंसर हो जाएगा अभिनेता रामचरण को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, सोलहवां विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? आंसर हो जाएगा संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी में। नेक्स्ट है, किस देश में जिग नामक नई स्वर्ण समर्थित मुद्रा शुरू की गई है? आंसर हो जाता है जिम्बाब्वे में। अगला क्वेश्चन, एयर इंडिया ने किसे वैश्विक हवाई अड्डा संचालन के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है? आंसर हो जाएगा जयराज शनमुगम। नेक्स्ट है, I can coach नामक पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर हो जाता है सिद्धार्थ राजशेखर। अगला क्वेश्चन, किस देश ने भारत को पीछे छोड़ते हुए रूस से सबसे अधिक कच्चा तेल आयात किया है? आंसर हो जाता है चीन देश। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य दिवस 2024 कब मनाया गया है? आंसर हो जाता है 7 अप्रैल को मनाया गया है विश्व स्वास्थ्य दिवस 2024। थीम क्या है इसकी? मेरा स्वास्थ्य मेरा अधिकार, इंग्लिश में होगा my health my right. Next है, वर्ष 2024 में स्लोवाकिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? आंसर हो जाता है पीटर पेलेग्रिनी जो हैं ये स्लोवाकिया के नए राष्ट्रपति बने हैं 2024 में। नेक्स्ट है, भारतीय तटरक्षक बल यानी कि आई इंडियन कोस्ट गार्ड के महानिदेशक राकेश पाल ने जलीय केंद्र का उद्घाटन कहाँ पर किया है? आंसर हो जाता है तमिलनाडु के मंडपम में। नेक्स्ट है, बीसवीं एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 कहाँ पर आयोजित हुई है? किर्गिस्तान के बिश्केक में आयोजित हुई है। नेक्स्ट है, भारत में पहली बार किस देश ने लिंडी कैमरून को महिला उच्चायुक्त पद पर नियुक्त किया है? राइट आंसर हो जाएगा ब्रिटेन। नेक्स्ट है, अप्रैल 2024 में किस देश ने अपने अंगारा ए फाइव रॉकेट का सफल परीक्षण किया है? आंसर हो जाता है रूस देश ने। नेक्स्ट है, अप्रैल 2024 में जलियांवाला बाग नरसंहार त्रासदी के कितने वर्ष पूरे हो गए हैं? आंसर हो जाता है 105। और फ्रेंड्स, अगर आपसे एग्जाम में ये पूछ लें कि जो जलियांवाला बाग नरसंहार है ये कब हुआ था, तो आपका आंसर होगा 13 अप्रैल 1919 को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, विश्व आर्थिक मंच यानी कि डब्ल्यू ई एफ की 2024 की कक्षा में यंग ग्लोबल लीडर्स किसे सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा अद्वैत नायर को।
अगला क्वेश्चन, अंतरिक्ष क्षेत्र में आवश्यक घटकों के निर्माण के लिए सरकार द्वारा कितने प्रतिशत प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की अनुमति दी गई है? आंसर हो जाएगा सौ प्रतिशत। नेक्स्ट है, किसने वर्ष के आगामी खिलाड़ी के लिए हॉकी इंडिया का असुनता लाकड़ा पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा दीपिका सोरेन को। अगला क्वेश्चन, विश्व रजत सर्वेक्षण 2024 के अनुसार हिंदुस्तान जिंक वैश्विक स्तर पर चांदी के उत्पादन में कौन से स्थान पर है? आंसर हो जाएगा तीसरे स्थान पर। नेक्स्ट है, किस देश ने प्रथम अंतरिक्ष युद्ध अभ्यास विक्टस हैज मिशन लॉन्च करने की घोषणा की है? आंसर हो जाता है अमेरिका। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में विश्व लेखक संगठन यानी कि डब्ल्यू ओ डब्ल्यू द्वारा विश्व साहित्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? ममता सागर को। नेक्स्ट है, सरहुल पर्व किस राज्य में मनाया गया है? आंसर हो जाता है झारखंड में मनाया गया है सरहुल पर्व। अगला क्वेश्चन, जल जीवन मिशन के तहत घरों में नल का पानी उपलब्ध कराने में पहला स्थान किस जिले ने हासिल किया है? आंसर हो जाएगा तमिलनाडु के नीलगिरी ने। शीर्ष तीन जिले देख लेते हैं, नीलगिरी नंबर एक पे, नंबर दो पे महोबा, नंबर तीन पर कुड्डालोर। अगला क्वेश्चन, पेरिस ओलंपिक में जूरी सदस्य के रूप में देश का प्रतिनिधित्व करने वाली भारत की पहली महिला कौन बन गई है? आंसर हो जाएगा बिलिक्स मीर। नेक्स्ट है, किसे केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई के संयुक्त निदेशक के पद पर नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा अनुराग कुमार को सीबीआई यानी कि केंद्रीय जांच ब्यूरो के संयुक्त निदेशक के पद पर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, वर्ष 2024 में ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन यानी कि ए टी एम ए का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? अर्नब बनर्जी को। नेक्स्ट है, मार्च 2024 में फिक्की लेडीज़ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि एफ एल ओ की अध्यक्ष कौन नियुक्त हुई है? आंसर हो जाएगा जॉयश्री दास वर्मा। अगला क्वेश्चन, वैश्विक स्तर पर ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के रूप में भारत का गवर्नमेंट ई मार्केट पोर्टल किसे किस स्थान पर है? आंसर हो जाएगा तीसरे स्थान पर। शीर्ष तीन देश देखते हैं, साउथ कोरिया नंबर एक पे, सिंगापुर नंबर दो पे, भारत नंबर तीन पर। नेक्स्ट है, किस देश के चीन द्वारा निर्मित मटाला राजपक्षे अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हवाई अड्डा यानी कि हम्बनटोटा का प्रबंधन भारतीय और रूसी कंपनी करेंगी? आंसर हो जाएगा श्रीलंका की। नेक्स्ट है, सर्वश्रेष्ठ निर्माण परियोजनाओं के लिए उपलब्धि पुरस्कार श्रेणी में पंद्रहवां सी I D C Vishwakarma पुरस्कार 2024 किस कंपनी ने जीता है? गेल ने, यानी कि gas authority of India limited ने। अगला क्वेश्चन, विप्रो लिमिटेड के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ और महाप्रबंधक एमडी कौन नियुक्त हुए हैं? श्रीनिवास पलिया। नेक्स्ट है, विशेष सुरक्षा समूह यानी कि एसपीजी के महानिरीक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? लव कुमार को एसपीजी का महानिरीक्षक नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, किस राज्य में उगादी त्यौहार को नए साल के रूप में मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा कर्नाटक राज्य में। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस यानी कि इंटरनेशनल वुमेंस डे 2024 कब मनाया गया? 8 मार्च को। थीम क्या है इसकी? महिलाओं में निवेश करें, प्रगति में तेजी लाएं। इंग्लिश में होगा invest in women accelerated progress.
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस राज्य की आदिवासी पोशाक जिसका नाम है रीसा को जीआई टैग मिला है? आंसर हो जाता है त्रिपुरा। अगला क्वेश्चन, किस राज्य में पहली एशियन रिवर राफ्टिंग चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किया गया है? हिमाचल प्रदेश के शिमला में। नेक्स्ट है, राज्य के युवाओं में उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य सरकार ने माई युवा योजना की शुरुआत की है? उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, यूनाइटेड स्टेट्स गोल्फ एसोसिएशन यानी कि यूएसजीए द्वारा किस खिलाड़ी को बॉब जॉन्स पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? Tiger Woods. नेक्स्ट है, भारत की समुद्री सुरक्षा एजेंसी ने दो दिवसीय तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच 0124 का आयोजन कहाँ पर किया है? लक्षद्वीप में। नेक्स्ट है, किस राज्य के मिरज में बने सितार और तानपुरा को जीआई टैग मिला है? आंसर हो जाता है महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन, छठे अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ यानी कि फिडे रेटेड रैपिंग शतरंज टूर्नामेंट की मेजबानी किसने की है? आंसर हो जाता है आईआईटी मद्रास ने। अगला question, the idea of democracy नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सैम पित्रोदा जो हैं द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी नामक पुस्तक के लेखक हैं। देखो फ्रेंड्स, आपको अभी बता रहा हूँ कि ये पार्ट टू वीडियो है, ठीक है। इसमें मैं आपको 445 से लेके 888 क्वेश्चन करवा रहा हूँ, मतलब कि ये पार्ट टू में टोटल 444 क्वेश्चन और हैं, ठीक है। पार्ट वन भी आप ज़रूर देख लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वैसे वैसे आप सर्च कर सकते हो January से अप्रैल 2024 करंट अफेयर आगे Ravi Sir, ठीक है, तो आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आप पार्ट वन भी ज़रूर देख लेना बेस्ट रिजल्ट के लिए। नेक्स्ट है, अप्रैल 2024 में सोलहवें वित्त आयोग का सदस्य किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा मनोज पांडा को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, मियामी ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा डैनियल कॉलिंस ने मियामी ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में भारत की किस कंपनी ने गुयाना रक्षा बल के दो डॉर्नियर 228 विमान सौंपे हैं? आंसर हो जाएगा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी कि एच ए एल। नेक्स्ट है, किस देश के फ्यूज़न रिएक्टर कृत्रिम सूर्य ने 100 मिलियन डिग्री सेल्सियस पर 48 सेकंड तक प्लाज्मा बनाए रखने का नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है? आंसर हो जाता है दक्षिण कोरिया। नेक्स्ट है, अप्रैल 2024 में किसे जर्मन लोकतंत्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा अलेक्सी नवलनी और यूलिया नवलनाया को। नेक्स्ट है, गणगौर महोत्सव 2024 किस राज्य में मनाया गया है? आंसर हो जाएगा राजस्थान राज्य में। नेक्स्ट है, किसे 2024 के सर्वश्रेष्ठ वैज्ञानिक पोस्टर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा doctor Agarwal eye hospital Tamil Nadu. Next है, कौन सा बंदरगाह भारत द्वारा अधिकृत अधिकृत किया जाने वाला दूसरा अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह बन गया है? सितवे बंदरगाह कहाँ पर है? म्यांमार में। नेक्स्ट है, पहली बार सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभावों से मुक्त होने के अधिकार को मान्यता दी है? अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 14।
नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ यानी कि फीडे रैंकिंग 2024 के अनुसार भारत के नंबर एक शतरंज खिलाड़ी कौन बन गए हैं? आंसर हो जाएगा अर्जुन एरिगासी। ये आपको ध्यान रखना है, अर्जुन एरिगासी जो है ये भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी बन गए हैं फीडे रैंकिंग 2024 के अनुसार। नेक्स्ट है, अप्रैल 2024 में भारतीय सेना ने किस एयर डिफेंस सुरक्षा प्रणाली को अपने एयर डिफेंस कोर में शामिल किया है? आंसर हो जाएगा आकाश तीर। नेक्स्ट है, सेनेगल के नए प्रधानमंत्री कौन नियुक्त हुए हैं? ओस्मान सोनको जो हैं ये सेनेगल के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन, भारत ने कब तक परमाणु ऊर्जा क्षमता को एक लाख मेगावाट तक बढ़ाने का लक्ष्य रखा है? आंसर हो जाएगा दो हज़ार सैंतालीस तक। नेक्स्ट है, भारत सरकार ने देश में यूरिया का आयात कब तक खत्म करने की योजना की है? आंसर हो जाएगा वर्ष 2025 तक। नेक्स्ट है, एक वाहन एक फास्टैग नियम किसने लागू किया है? आंसर हो जाएगा भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी कि एन एच ए आई ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय खनन जागरूकता दिवस 2024 कब मनाया गया है? आंसर हो जाएगा 4 अप्रैल को। इसकी थीम क्या है? जीवन की रक्षा शांति का निर्माण। इंग्लिश में होगा protecting lives building peace. Next है, पहला परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया है? आंसर हो जाएगा बेल्जियम के ब्रुसेल्स में। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में 150 मैच खेलने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? सुनील छेत्री जो हैं 150 मैच खेलने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और आपको बताना चाहता हूँ, January से जो अप्रैल तक की जो हमारी eBOOK है Current Affairs की, वो लॉन्च हो चुकी है, जिसमें कि आपको पैंतीस सौ से ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है, तो वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर जाके आप Current Affairs की eBOOK ज़रूर बाय कर लेना अपनी एग्जाम से पहले कंप्लीट रिवीजन के लिए। ठीक है, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हमने इसमें कवर कर दिए हैं, January से लेकर अप्रैल तक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने इसमें डाल दिए हैं। ठीक है, तो आपको वेबसाइट नोट डाउन करना है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पे आपको G K, polity, history, all subject की eBOOK मिल जाती है। ठीक है, मोबाइल एप्लीकेशन भी इंस्टॉल कर लेना, Ravi Study GK नाम से है। ठीक है, मोबाइल एप्लीकेशन, यहाँ पे आप फ्री टेस्ट में जाके डेली टेस्ट लगा सकते हो, बीस क्वेश्चन जो आपको मैं Current Affairs के पढ़ाता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने आईपीएल 2024 से पहले अपना नाम बदलकर नया नाम क्या किया है? Royal Challengers Bengaluru. Next है, रणजी ट्रॉफी 2024 का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा मुंबई ने जीता है रणजी ट्रॉफी 2024 का खिताब और इसमें उप विजेता रही है विदर्भ की टीम। नेक्स्ट है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर हो जाता है राहुल सिंह सीबीएसई के नए अध्यक्ष बने हैं। अगला क्वेश्चन, दुनिया की पहली थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद का निर्माण कहाँ किया गया है? आंसर हो जाएगा सऊदी अरब में दुनिया की पहली थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद का निर्माण किया गया है। नेक्स्ट है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी कि एफ ए टी एफ का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा एलिसा डी एंडा मदराजो जो हैं ये एफ ए टी एफ के नए अध्यक्ष बनी हैं और ये मैक्सिको की हैं।
नेक्स्ट है, मार्च 2024 में जारी तेंदुओं पर नई रिपोर्ट के अनुसार भारत में तेंदुओं की संख्या कितनी है? आंसर हो जाएगा तेरह हज़ार आठ सौ चौहत्तर। अगला क्वेश्चन, विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस 2024 कब मनाया गया? एक मार्च को मनाया गया है। थीम है नायकों का सम्मान और सुरक्षा कौशल को बढ़ावा। इंग्लिश में होगा honouring heroes and promoting safety skills. Next है, 2024 में दुनिया में सबसे कम प्रजनन दर कहाँ दर्ज की गई है? दक्षिण कोरिया में। अगला क्वेश्चन, भारत की स्पेस एजेंसी इसरो किस वर्ष तक चंद्रयान फोर को लॉन्च करेगा? 2028 तक। अगला question, Bharat petroleum corporation limited यानी कि बीपीसीएल के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? नीरज चोपड़ा। नेक्स्ट है, रक्षा मंत्रालय ने किस कंपनी के साथ चौंतीस ए एल एच ध्रुव हेलीकॉप्टरों के लिए आठ हज़ार तिहत्तर करोड़ रुपए का सौदा तय किया है? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा जारी एफ I H पुरुषों की विश्व रैंकिंग में कौन सा देश शीर्ष स्थान पे है? नीदरलैंड देश। टॉप तीन देश देख लेते हैं, नीदरलैंड नंबर एक पे, बेल्जियम नंबर दो पे, जर्मनी नंबर तीन पर और भारत को स्थान मिला है चौथा। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा जारी एफ I H महिला विश्व रैंकिंग में कौन सा देश शीर्ष पे है? तो महिलाओं में भी नीदरलैंड नंबर एक पे है। टॉप तीन देखते हैं, नीदरलैंड नंबर एक पे बताया मैंने आपको, अर्जेंटीना नंबर दो पे और जर्मनी नंबर तीन पर। भारत का स्थान छठा है। नेक्स्ट है, छठी राष्ट्रीय पैरा बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023-24 का आयोजन कहाँ किया गया है? आंसर हो जाएगा झारखंड के जमशेदपुर में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2024 में सबसे खुशहाल देश कौन सा बना? फिनलैंड। टॉप तीन देश देखते हैं, फिनलैंड नंबर एक पे, डेनमार्क नंबर दो पे, आइसलैंड नंबर तीन पर। भारत का स्थान एक सौ छब्बीसवां है। नेक्स्ट है, विश्व गौरैया दिवस 2024 कब मनाया गया? 20 मार्च को मनाया गया है। अगला क्वेश्चन, मार्च 2024 में भारत का पहला आयुर्वेदिक रेस्तरां जिसका नाम है सोमा कहाँ शुरू हुआ है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, चंद्रयान थ्री मिशन, मिशन में उल्लेखनीय उपलब्धियों के लिए एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? इसरो को। नेक्स्ट है, आईपीएल 2024 से पहले चेन्नई सुपर किंग्स का नया कप्तान किसे चुना गया है? ऋतुराज गायकवाड़ को। अगला क्वेश्चन, एबल पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? मिशेल टेलाग्रैंड को एबल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, लुइस मॉन्टेग्रो किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? आंसर हो जाएगा पुर्तगाल। अगला क्वेश्चन, एवरेडी इंडस्ट्रीज इंडिया यानी कि ई आई I L के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? नीरज चोपड़ा। अगला क्वेश्चन, कौन सा राज्य चौदहवीं सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2024 में शीर्ष स्थान पर रहा है? हरियाणा राज्य। अगला क्वेश्चन, चुनाव आयोग ने चुनाव प्रक्रिया की निगरानी के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? सी विजिल ऐप को। किस राज्य में डोल जात्रा महोत्सव मनाया गया है? आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल में।
नेक्स्ट है, भारत के दिग्गज खिलाड़ी बी साई प्रणीत ने मार्च 2024 में संन्यास की घोषणा की है। इनका संबंध किस खेल से है? बैडमिंटन। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने किस राज्य में इन स्पेस के उन्नत तकनीकी केंद्र का उद्घाटन किया? गुजरात के अहमदाबाद में। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अनुमोदन करने वाला संतानवा सदस्य देश कौन सा बना? पनामा। नेक्स्ट है, किस राज्य के अंबाजी सफ़ेद संगमरमर को जीआई टैग प्रदान किया गया है? आंसर हो जाता है गुजरात। नेक्स्ट है, पाँचवें राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 में प्रथम पुरस्कार किसने जीता है? आंसर हो जाएगा हरियाणा के यतीन भास्कर दुग्गल ने। अगला क्वेश्चन, मार्च 2024 में जल शक्ति अभियान कैच the rain अभियान के पाँचवें संस्करण की शुरुआत किसने की है? गजेंद्र सिंह शेखावत ने। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी कि एनसीएससी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? किशोर मकवाना को। अगला क्वेश्चन, दी कॉन्स्पिरेसी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? गोटबाया राजपक्षे द कॉन्स्पिरेसी नामक पुस्तक के लेखक हैं। नेक्स्ट है, उत्तर भारत का पहला सरकारी होम्योपैथिक कॉलेज कहाँ स्थापित किया जाएगा? आंसर हो जाएगा जम्मू और कश्मीर। नेक्स्ट है, फार्मूला वन के लिए ईंधन बनाने वाली पहली भारतीय कंपनी कौन सी होगी? आंसर हो जाएगा इंडियन ऑयल। नेक्स्ट है, मार्च 2024 में शोधकर्ताओं ने केरल के तट पर गहरे समुद्र में आइसोपोड की एक नई प्रजाति की खोज की है। इसका नाम किस संगठन के नाम पर रखा गया है? आंसर हो जाएगा इसरो। ठीक है, और प्रजाति का नाम है ब्रूस्थाओ इसरो। नेक्स्ट है, प्रथम मगही उपन्यास फूल बहादुर का अंग्रेजी अनुवाद किसने किया है? अभय के ने। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ ने किस देश को अपने डिजिटल इनोवेशन बोर्ड के सह अध्यक्ष के रूप में चुना है? आंसर हो जाएगा भारत को। अगला question, Chandrayaan three landing site को अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने मान्यता दे दी है, इसका क्या नाम रखा गया था? शिव शक्ति। अगला क्वेश्चन, मार्च 2024 में किस चक्रवाती तूफान ने उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में तबाही मचाई है? आंसर हो जाएगा मैगन। नेक्स्ट है, न्यूयॉर्क शहर के किस स्टेडियम में फीफा विश्व कप 2026 का फाइनल आयोजित किया जाएगा? MetLife stadium. नेक्स्ट है, भारत में एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी की कंट्री निदेशक कौन बनी है? मियो ओका। अगला क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा थिएटर फेस्टिवल भारत रंग महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? गुजरात के कच्छ में। नेक्स्ट है, किस भारतीय तीरंदाज को विश्व तीरंदाजी द्वारा 2023 के लिए विश्व तीरंदाजी breakthrough performer of the year का पुरस्कार मिला? अदिति गोपीचंद, महाराष्ट्र। नेक्स्ट है, जनवरी 2024 में चाड के नए प्रधानमंत्री कौन बने? सुक्सेस मसरा चाड के नए प्रधानमंत्री बने हैं। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी कि आईसीजे के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? नवाफ सलाम लेबनान के हैं। नेक्स्ट है, एक करोड़ से अधिक आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? असम।
नामीबिया के नए कार्यकारी राष्ट्रपति कौन बने हैं? नांगोलो मम्बुम्बा जो हैं ये नामीबिया के नए कार्यकारी राष्ट्रपति बने हैं। अगला क्वेश्चन, भारत और किस देश ने रक्षा सहयोग को बढ़ाने के लिए संयुक्त रक्षा सहयोग समिति जेडीसीसी की पहली बैठक का आयोजन किया है? किगाली, रवांडा। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस 2024 कब मनाया गया है? 13 फरवरी को। थीम है इसकी इंस्पायर इंक्लूजन। अगला क्वेश्चन, भारत के नए स्वास्थ्य सचिव कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा अपूर्व चंद्रा। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड की पहली महिला मुख्य सचिव कौन बनी है? आंसर हो जाएगा राधा रतूड़ी। नेक्स्ट है, यमन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? अहमद अवद बिन मुबारक यमन के नए प्रधानमंत्री बने हैं। नेक्स्ट है, श्रीलंका ने अपना छिहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस कब मनाया? 4 फरवरी 2024 को। थीम है let's build a new country. अगला question, TomTom traffic index ranking 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे ज़्यादा ट्रैफिक जाम वाला शहर कौन सा बना? लंदन। टॉप तीन शहर देखते हैं, लंदन नंबर एक पे, डबलिन नंबर दो पे, टोरंटो नंबर तीन पर। नेक्स्ट है, अप्रैल 2024 में किस महारत्न कंपनी को नवीकरणीय ऊर्जा वित्त पोषण श्रेणी में स्कॉच ईएसजी पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? आरईसी लिमिटेड को। नेक्स्ट है, किसे प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो यानी कि पीआईबी के प्रधान महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? शेफाली बी शरण को। किसे न्यू इंडिया इंश्योरेंस यानी कि एनआईए के अगले अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? गिरिजा सुब्रमण्यम। नेक्स्ट है, सीता राम मीना को किस देश के लिए भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? नाइजर। नेक्स्ट है, भारत टीबी रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत में नई टीबी मामलों में कितने प्रतिशत की कमी आई है? 16 प्रतिशत। नेक्स्ट है, मार्च 2024 में भारतीय तटरक्षक बल द्वारा किस देश के साथ सी डिफेंडर्स 2024 का आयोजन किया गया है? आंसर हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला क्वेश्चन, भारत की पैरालंपिक समिति के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा देवेंद्र झाझड़िया। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का सदस्य किसे नियुक्त किया गया है? आशा लकड़ा को। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लगती है। और फ्रेंड, डेली के ट्वेंटी क्वेश्चन पढ़ने के लिए current affairs by current affairs by Ravi YouTube channel जरूर सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, डेली की बीस क्वेश्चन की वीडियो आती है वहाँ पर सुबह छः बजे और पीडीएफ भी दिया जाता है। Current affairs by Ravi YouTube channel. Next है, किस देश में इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस का मुख्यालय स्थापित किया जाएगा? आंसर हो जाएगा भारत में। नेक्स्ट है, मार्च 2024 में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2024 कहाँ आयोजित किया गया है? श्रीलंका के कोलंबो में। नेक्स्ट है, छियानवे अकादमी पुरस्कार यानी कि ऑस्कर पुरस्कार 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता? किलियन मर्फी ने। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन की शुरुआत कहाँ पर होगी? बेंगलुरु, कर्नाटक में।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारतीय नौसेना ने अपना पहला स्वतंत्र मुख्यालय नौसेना भवन कहाँ स्थापित किया है? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, मतदान को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य में मिशन 414 अभियान को शुरू किया गया है? हिमाचल प्रदेश में। प्रतिष्ठित महाराष्ट्र गौरव पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? डॉक्टर उमा रेले को। संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी जलवायु रिपोर्ट के अनुसार अब तक का सबसे गर्म वर्ष कौन सा है? 2023। नेक्स्ट है, संजय मुखर्जी को किस राज्य के पुलिस महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? पश्चिम बंगाल। अगला क्वेश्चन, गगनयान अंतरिक्ष उड़ान मिशन के दौरान अंतरिक्ष यात्रियों की सहायता के लिए विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र द्वारा कौन सा ऐप विकसित किया गया है? सखी ऐप। नेक्स्ट है, किस संगठन ने वार्षिक जलवायु स्थिति रिपोर्ट 2023 जारी की है? आंसर हो जाएगा विश्व मौसम विज्ञान संगठन। नेक्स्ट है, कौन सा देश विश्व दूरसंचार मानकीकरण असेंबली 2024 की मेजबानी करेगा? आंसर हो जाएगा भारत। नेक्स्ट है, मार्च 2024 में माइक्रोसॉफ्ट का नया एआई प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? मुस्तफ़ा सुलेमान को। नेक्स्ट है, किस क्रिकेटर ने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में सबसे तेज ट्रिपल सेंचुरी लगाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तन्मय अग्रवाल तेलंगाना के हैं। अगला क्वेश्चन, किस विश्वविद्यालय में उत्तर भारत का पहला मानव डीएनए बैंक बनाया जा रहा है? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। नेक्स्ट है, भारत में पहली बार किस राज्य में उत्तरी अमेरिकी पक्षी लाफिंग गुल देखा गया है? आंसर हो जाएगा कासरगोड, केरल। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2023 में दुनिया की सबसे ज़्यादा बिकने वाली कार निर्माता कंपनी कौन सी बनी है? Toyota Japan। दूसरा स्थान है वॉक्सवैगन जर्मनी। नेक्स्ट है, भारत में पहली हिम तेंदुआ गणना के अनुसार किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में हिम तेंदुओं की आबादी सबसे अधिक है? लद्दाख में 477। नेक्स्ट है, दिव्यांग कारीगरों और उद्यमियों की प्रतिभा और कौशल का जश्न मनाने के लिए किस राज्य में दिव्य कला मेला 2024 का उद्घाटन किया गया? त्रिपुरा के अगरतला में। नेक्स्ट है, तेलंगाना फुटबॉल एसोसिएशन किस शहर में फीफा विश्व कप 2026 क्वालिफायर की मेजबानी करेगा? हैदराबाद। नेक्स्ट है, उत्तरी आयरलैंड ने पहली बार किस आयरिश राष्ट्रवादी को प्रथम मंत्री नियुक्त किया है? आंसर हो जाएगा मिशेल ओ नील। नेक्स्ट है, भारतीय सेना के नए उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? उपेंद्र द्विवेदी को, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, फॉल्कन 9 रॉकेट से लॉन्च होने वाला भारत का पहला उपग्रह कौन सा है? जी सैट ट्वेंटी। नेक्स्ट है, किस देश के वैज्ञानिकों ने हाइड्रोपोन हाइड्रोपोनिक कृषि के लिए इलेक्ट्रॉनिक मृदा विकसित की है? स्वीडन। नेक्स्ट है, भारत की पहली निजी हेलीकॉप्टर असेंबली लाइन स्थापित करने के लिए टाटा समूह ने किसके साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? एयरबस। नेक्स्ट है, विश्व कुष्ठ रोग दिवस 2024 कब मनाया गया? 28 जनवरी को। थीम है कुष्ठ रोग को हराओ, यानी कि बीट लेप्रोसी। नेक्स्ट है, 2024 पेरिस ओलंपिक की मशाल वाहक के रूप में किसे चुना गया है? अभिनव बिंद्रा को।
फरवरी 2024 तक भारत में सबसे अधिक रामसर स्थल किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु में कुल 16। नेक्स्ट है, किस राज्य में भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन की शुरुआत की जाएगी? कर्नाटक के बेंगलुरु में। नेक्स्ट है, कौन सा देश भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2023 की सूची में शीर्ष पर है? डेनमार्क। शीर्ष तीन देश देखते हैं, डेनमार्क नंबर एक पे, फिनलैंड नंबर दो पे, न्यूजीलैंड नंबर तीन पर। भारत की रैंक 93 है इसमें, आखिरी स्थान सोमालिया को मिला है। नेक्स्ट है, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी कि ट्राई के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अनिल कुमार लाहोटी को। नेक्स्ट है, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में किस मंत्रालय की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला? संस्कृति मंत्रालय। थीम क्या थी इसकी? भारत लोकतंत्र की जननी। नेक्स्ट है, समुद्री शैवाल की खेती को बढ़ावा देने पर पहला राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? गुजरात के कच्छ में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर पदोन्नत होने वाली पहली महिला कौन बनी? प्रीति रजक। अगला क्वेश्चन, किस देश ने पहला F I H hockey five S महिला विश्व कप 2024 का खिताब जीता? नीदरलैंड। नेक्स्ट है, किसने मछुआरों के लिए दूसरी पीढ़ी का आपदा चेतावनी प्रेषित्र डैट एस जी विकसित करा है? इसरो ने। ठीक है, डैट एस जी का फुल फॉर्म है second generation distress alert transmitter. Odisha के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने किस शहर में मां समलेश्वरी मंदिर के आसपास विकास के लिए समलई परियोजना का उद्घाटन किया है? संबलपुर। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2024 में सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड किस राज्य की झांकी को दिया गया है? ओडिशा। नेक्स्ट है, पहली बार 43 साल की उम्र में सबसे उम्रदराज एटीपी डबल्स रैंकिंग में विश्व के नंबर वन टेनिस खिलाड़ी कौन बने? रोहन बोपन्ना भारत के हैं। अगला क्वेश्चन, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई द्वारा आयोजित समारोह में colonel C K Naidu life time achievement पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? फारूक इंजीनियर और रवि शास्त्री को। नेक्स्ट है, वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट किसने जारी की है? विश्व बैंक ने। स्पेस एक्स के ए एक्स थ्री मिशन से अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर जाने वाले पहले तुर्की अंतरिक्ष यात्री कौन बने? अल्पर गेजारवसी। नेक्स्ट है, भारत में चौदहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2024 कब मनाया गया? 25 जनवरी को। थीम है इसकी वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम। इंग्लिश में है nothing like voting, I vote for sure. अगला क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में दुनिया की पहली मेलेनिस्टिक टाइगर सफारी स्थापित की जाएगी? आप बोल सकते हो ब्लैक टाइगर सफारी विकसित की जाएगी ओडिशा के मयूरभंज में। अगला क्वेश्चन, स्पेन का कौन सा शहर 2026 से शुरू होने वाले Spanish formula one grand prix की मेजबानी करेगा? मैड्रिड। अगला क्वेश्चन, अमेरिका में पहली बार दोषी को फांसी देने के लिए किस गैस का उपयोग किया गया है? Nitrogen gas. और मृतक की मां का नाम है केनेथ स्मिथ।
अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत के सबसे लंबे cable stay bridge Sudarshan bridge का उद्घाटन कहाँ किया गया? गुजरात के द्वारका में। नेक्स्ट है, फरवरी 2024 में किस देश को एफएटीएफ की वित्तीय अपराध निगरानी सूची से हटा दिया गया है? संयुक्त अरब अमीरात। नेक्स्ट है, फरवरी 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस राज्य के पहले रेलवे स्टेशन रंगपो स्टेशन की आधारशिला रखी है? सिक्किम। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ का तेरहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी में। नेक्स्ट है, पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन होंगे? शहबाज शरीफ। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, फरवरी 2024 में मिस वर्ल्ड 2024 का कौन सा संस्करण भारत में आयोजित किया गया? सेवेंटी नाइनवां। नेक्स्ट है, महासोपिन कुड्डू नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? एन चंद्रबाबू नायडू ने। किस देश में विश्व की पहली हवाई टैक्सी सेवा का शुभारंभ किया गया? दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में। नीति आयोग ने बंजर भूमि की हरियाली और बहाली के लिए किस रिपोर्ट और पोर्टल का अनावरण किया? Grow portal. किस राज्य में छत्तीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेले का आयोजन किया गया? हैदराबाद, तेलंगाना। किस राज्य के गुप्तेश्वर वन को राज्य का चौथा जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया? ओडिशा। उत्कल दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है? एक अप्रैल को। मियामी ओपन 2024 में पुरुष युगल फाइनल जीतने वाले सबसे उम्रदराज भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए? Rohan Bopanna. T twenty cricket में 300 मैच लेने वाले दुनिया के पहले विकेटकीपर कौन बने? महेंद्र सिंह धोनी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, वर्ष 2024 में किसे अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया? मीना चरांदा को। अगला क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 का समापन समारोह कहाँ आयोजित हुआ? इटली के रोम में। नेक्स्ट है हमारा question, Sharfuddoula Ibne Shahid ICC elite panel में शामिल होने वाले किस देश के पहले अंपायर बन गए हैं? बांग्लादेश। मार्च 2024 में पर्यटकों के लिए शिगमोत्सव 2024 त्यौहार किस राज्य में मनाया गया? गोवा में। नेक्स्ट है, भारत ने राष्ट्रीय समुद्री सप्ताह 2024 कब मनाया? 29 मार्च से 5 अप्रैल तक। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में पूर्व क्रिकेटर रमन सुब्बा रो का बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है, वह किस देश से थे? आंसर हो जाएगा इंग्लैंड से। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, विश्व यकृत दिवस 2024 कब मनाया गया? 19 अप्रैल को मनाया गया है। 2024 की इसकी थीम है अपने यकृत को स्वस्थ और रोगमुक्त रखें। इंग्लिश में होगा keep your liver healthy and disease free. Next है, 128वीं बोस्टन मैराथन में पुरुषों की स्पर्धा में किसने अपना पहला बोस्टन मैराथन खिताब जीता? सिसाई लेमा ने। नेक्स्ट है, मार्च 2024 में चौरानवे प्रतिष्ठित कलाकारों को वर्ष 2022 और 23 के लिए संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार किसने प्रदान किए हैं? द्रौपदी मुर्मू ने।
नेक्स्ट है, महिलाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना की शुरुआत की है? हिमाचल प्रदेश, ये आपको ध्यान रखना है। भारत का पहला भारत स्टीम बॉयलर एक्सपो 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? असम के गुवाहाटी में। नेक्स्ट है, मार्च 2024 में कौन सा देश नाटो का बत्तीसवां सदस्य देश बना है? आंसर हो जाएगा स्वीडन। अगला क्वेश्चन, कर्नाटक राज्य ने किस संगठन के साथ मिलकर एआई केंद्र की स्थापना करने की घोषणा की है? आंसर हो जाएगा विश्व आर्थिक मंच यानी कि डब्ल्यू ई एफ। नेक्स्ट है, किस राज्य या यूटी में गौरसस गौरसम कोरा महोत्सव 2024 मनाया गया है? नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत ने 11 मार्च 2024 को न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि 5 का पहला सफल फ्लाइट परीक्षण किया है, इसे किसने विकसित किया है? आंसर हो जाएगा डीआरडीओ ने। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस राज्य में भारत का पहला एकल खंभों वाला एक्सप्रेसवे द्वारका एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया है? आंसर हो जाएगा हरियाणा के गुरुग्राम में। किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दुनिया की सबसे लंबी बाई लेन सुरंग सेला सुरंग का उद्घाटन किया? अरुणाचल प्रदेश के ईटानगर में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई दिवस 2024 कब मनाया गया? 14 मार्च को। थीम है इसकी सभी के लिए पानी यानी कि वाटर फॉर ऑल। अगला क्वेश्चन, महिला प्रीमियर लीग डब्ल्यूपीएल इतिहास में छः विकेट लेने वाली पहली खिलाड़ी कौन बनी? एलिसे पेरी ऑस्ट्रेलिया की हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, मार्च 2024 में किस देश के पहले निजी क्षेत्र के रॉकेट कैरोस का प्रक्षेपण विफल रहा? आंसर हो जाएगा जापान। मार्च 2024 में किस देश ने अपने पहले लेज़र हथियार ड्रैगन फायर का परीक्षण किया है? United Kingdom. अगला क्वेश्चन, किस राज्य या यूटी में भारत के पहले फ्यूचर लैब सेंटर का उद्घाटन किया गया है? केरल के तिरुवनंतपुरम में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत का सबसे ऊंचा मौसम टावर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? भोपाल के मध्य प्रदेश में। मार्च 2024 में यूएनडीपी द्वारा जारी लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या है? 108वें स्थान पे है भारत। टॉप तीन देश देखते हैं, डेनमार्क नंबर एक पे, नॉर्वे नंबर दो पे, स्विट्जरलैंड नंबर तीन पर। मार्च 2024 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी मानव विकास सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या है? 134। टॉप तीन देश देखते हैं, स्विट्जरलैंड नंबर एक पे, नॉर्वे नंबर दो पे, आइसलैंड नंबर तीन पर। अगला क्वेश्चन, भारत मोजाम्बिक और किस देश के बीच अभ्यास आईएमटी ट्रायलेट 2024 के दूसरे संस्करण का आयोजन किया गया? तंजानिया। नेक्स्ट है, टाटा डिजिटल के नए सीईओ और एमडी कौन बने हैं? नवीन ताहिलियानी। सीमा सुरक्षा, सीमा सड़क संगठन यानी कि सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ ने किस अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर बाड़ लगाने की परियोजना प्रारंभ की है? भारत म्यांमार सीमा पर। Next question, Ratan Tata trust ने किस राज्य के महालक्ष्मी क्षेत्र में भारत के पहले एडवांस लघु पशु अस्पताल के लॉन्च की घोषणा की है? दक्षिण मुंबई। अगला क्वेश्चन, महाराष्ट्र सरकार ने लुप्तप्राय कैनिडस जीवों के लिए किस कंजर्वेशन रिजर्व की स्थापना की है?
Attappadi conservation reserve. Next question, सामान्य नागरिक संहिता यानी कि यूसीसी को लागू करने वाला भारत का तीसरा राज्य कौन सा बना? असम। पहले दो राज्य हैं गोवा एवं उत्तराखंड। अगला क्वेश्चन, फरवरी 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात के किस शहर में पहले हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया? अबू धाबी में। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी कि आईसीजे के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? नवाफ सलाम लेबनान के हैं। अगला क्वेश्चन, एक करोड़ से अधिक आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? असम। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और किस देश ने रक्षा सहयोग बढ़ाने के लिए संयुक्त रक्षा सहयोग समिति यानी कि जेडीसीसी की पहली बैठक का आयोजन किया? किगाली, रवांडा ने। नेक्स्ट है, कर्नाटक हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? P S Dinesh Kumar. Next है, चौथा अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस 2024 कब मनाया गया? 4 फरवरी को। अगला क्वेश्चन, फरवरी 2024 में किस राज्य में राष्ट्रमंडल देशों के महान्यायवादियों और सॉलिसिटर जनरल का सम्मेलन आयोजित किया गया? नई दिल्ली। ये आपको ध्यान रखना है। थीम है इसकी cross border challenges in justice delivery. विश्व कैंसर दिवस 2024 कब मनाया गया? 4 फरवरी को। अगला क्वेश्चन, अंतरिम बजट 2024-25 के अनुसार कौन सा देश भारतीय सहायता प्राप्त करने वाला शीर्ष देश है? भूटान। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा outstanding business woman of the year 2023 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? डॉक्टर बीना मोदी को। किस राज्य के नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पास आदि योगी शिव की 242 फीट ऊंची प्रतिमा को स्थापित करने की मंजूरी मिली? उत्तर प्रदेश। किस राज्य में 25वां काला घोड़ा कला महोत्सव 2024 का आयोजन किया गया? महाराष्ट्र के मुंबई में। नेक्स्ट है, उस महिला रोबोट अंतरिक्ष यात्री का नाम क्या है जो गगनयान मिशन 2024 से पहले अंतरिक्ष में उड़ान भरेगी? व्योम मित्र। किस राज्य के हाटी समुदाय को अनुसूचित जनजाति का दर्जा मिला? हिमालय, हिमाचल प्रदेश। कौन सा देश 2024 में ब्रिक्स की अध्यक्षता करेगा? रूस देश। नेक्स्ट है, भारतीय खेल पत्रकार महासंघ और दिल्ली खेल पत्रकार संघ ने किस भारतीय एथलीट को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2024 से सम्मानित किया है? पीटी उषा। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को समर्पित 120 फीट ऊंचा देश का पहला तांबे के आवरण वाला सबसे बड़ा बापू टावर कहाँ स्थापित किया गया? बिहार के पटना में। केंद्रीय भारी उद्योग मंत्री, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, केंद्रीय भारी उद्योग मंत्री डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे ने 2 फरवरी 2024 को उत्तराखंड के किन दो शहरों में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के निर्माण के लिए मंजूरी दी? रुड़की एवं पंतनगर। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बालिकाओं के लिए पहले सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया? वृंदावन।
अगला क्वेश्चन, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट यानी कि ई आई यू की बिजनेस इन्वायरमेंट रैंकिंग 2024 में शीर्ष स्थान पर किस देश को, शीर्ष स्थान किस देश को मिला? सिंगापुर। तीन देश देखते हैं, सिंगापुर नंबर एक पे, डेनमार्क नंबर दो पे, अमेरिका नंबर तीन पर। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय समुद्री दिवस 2024 कब मनाया गया? 5 अप्रैल को। 2024 इसकी थीम है भविष्य को नेविगेट करना, सुरक्षा पहले। इंग्लिश में होगा navigating the future, safety first. विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी वाडा की रैंकिंग के अनुसार दुनिया में डोपिंग का उल्लंघन करने वाला शीर्ष देश कौन सा बन गया? हमारा प्यारा भारत। नेक्स्ट है, अप्रैल 2024 में किस देश ने राष्ट्रमंडल खेल 2026 की मेजबानी करने से इनकार कर दिया? सिंगापुर। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने देश की पहली घरेलू gene therapy CAR T cell कहाँ लॉन्च किया है? आईआईटी बॉम्बे। अप्रैल 2024 में लॉन्च हुए भारत के पहले एआई यानी कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता सॉफ्टवेयर इंजीनियर का नाम क्या है? देविका। लोकसभा चुनाव 2024 के लिए निर्वाचन आयोग ने किसे यूथ आइकन नियुक्त किया है? आयुष्मान खुराना को। नेक्स्ट है, associated chambers of commerce and industry of India यानी कि एसोचैम के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? संजय नायर। अगला question, Konkan railway corporation limited यानी कि के आर सी एल का नया अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक यानी कि सी एम डी किसे नियुक्त किया गया? संतोष कुमार झा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, और साथ में ही आपकी स्क्रीन के ऊपर ही आपकी Ravi Sir की eBook की वेबसाइट है, यहाँ पे आपको January से लेकर जो अप्रैल तक की जो हमारी पैंतीस सौ क्वेश्चन वाली eBOOK है वो भी आ चुकी है। यहाँ से जाके आप बाय करके अपने exam की तैयारी को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हो। बेस्ट कॉन्टेंट रखा है आपके Ravi Sir ने अपनी eBooks में। नेक्स्ट है, किस राज्य के बीहू ढोल को जी I tag मिला है? असम। नेक्स्ट है, पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई करने वाली एकमात्र भारतीय भारोत्तोलक कौन बन गई है? मीराबाई चानू। नेक्स्ट है, 2023-24 में कार्गो प्रबंधन के मामले में भारत का कौन सा प्रमुख बंदरगाह शीर्ष पर है? पारादीप बंदरगाह, ओडिशा। नेक्स्ट है, वर्ष 2024 में South Asian person of the year पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? अवंतिका वंदनापू। नेक्स्ट है, किस राज्य के राज्यपाल आर एन रवि ने परमवीर चक्र उद्यान का उद्घाटन किया? तमिलनाडु। अप्रैल 2024 में किस देश ने मनोरंजक भांग को वैध कर दिया है? जर्मनी। नेक्स्ट है, विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस 2024 कब मनाया गया? 2 अप्रैल को। थीम क्या है 2024 की? एम्पावरिंग ऑटिस्टिक वॉइसेस, हिंदी में होगा ऑटिस्टिक आवाज़ों को सशक्त बनाना। नेक्स्ट है, 2024 में मिस्र के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? Abdel Fattah al Sisi. Youth boxing विश्व कप 2024 में पदक तालिका में भारत किस स्थान पर रहा है? दूसरे स्थान पर।
नेक्स्ट है नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत की पहली कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई आधारित फिल्म कौन सी है जिसका ट्रेलर लॉन्च किया गया? इरा। नेक्स्ट है, किस राज्य ने छप्पनवीं राष्ट्रीय खो खो चैंपियनशिप 2023-24 जीती है? महाराष्ट्र। केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी द्वारा भारत की पहली लघु स्तरीय तरलीकृत प्राकृतिक गैस इकाई का उद्घाटन कहाँ किया गया? मध्य प्रदेश में। हाइब्रिड तकनीक का इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला स्टेडियम कौन सा बना? धर्मशाला स्टेडियम, हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, छठे हॉकी इंडिया पुरस्कार 2023 के लिए हॉकी इंडिया द्वारा 2024 में सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी के रूप में किसे चुना गया? हार्दिक सिंह को। माताबारी पेड़ा और रिगनाई पचड़ा को जीआई टैग मिला है, किस राज्य से संबंधित है? त्रिपुरा। अप्रैल 2024 में कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य ने किसे देश की पहली महिला प्रधानमंत्री नियुक्त किया है? जुडिथ सुमिनवा तुलुका को। अगला क्वेश्चन, भारत का पहला tri service common defence station कहाँ स्थापित किया गया? मुंबई, महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन है, कहाँ के सांझी शिल्प को जीआई टैग मिला है? उत्तर प्रदेश के मथुरा में। नेक्स्ट है, codependent living in the shadow shadow of AI पुस्तक की लेखिका कौन है? मधुमिता मुर्गिया। नेक्स्ट है, वर्ष 2024 के लिए प्रथम सेना कमांडर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, 10 दिवसीय गगन शक्ति 2024 मेगा अभ्यास किसके द्वारा शुरू किया गया? भारतीय वायुसेना के द्वारा। नेक्स्ट है, association of summer Olympic international federation के अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? इंगवार डी वोस। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2024 में संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की एक जयंती कब मनाई गई? 14 अप्रैल को। विश्व का सबसे बड़ा नवीकरणीय ऊर्जा पार्क किस स्थान पर बनाया जा रहा है? गुजरात के खेवड़ा में। भारतीय नौसेना ने किस ऑपरेशन के तहत ईरानी जहाज अल कंबर को बचाया है? ऑपरेशन संकल्प। व्लादिमीर पुतिन किस देश के पांचवीं बार राष्ट्रपति बने हैं? रूस। डायना मेमोरियल अवार्ड 2024 से किसे सम्मानित किया गया? उदय भाटिया दिल्ली के और मानसी गुप्ता हरियाणा के। भारतीय सेना के नए अधिग्रहित A H sixty four E Apache लड़ाकू हेलीकॉप्टरों को संचालित करने के लिए अपना पहला squadron four fifty one aviation squadron कहाँ बनाया गया? राजस्थान के जोधपुर में। अगला क्वेश्चन, मार्च 2024 में किस मलयालम कवि को उनके काव्य संग्रह रुद्र सात्विकम के लिए तैंतीसवें सरस्वती सम्मान 2023 के लिए चुना गया? प्रभा वर्मा को। महिला प्रीमियर लीग 2024 का खिताब किस टीम ने जीता? रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत और किस देश के बीच दसवां संयुक्त सैन्य अभ्यास लामित्य 2024 का आयोजन किया गया? सेशल्स। प्रसार भारती के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? नवनीत कुमार सहगल। अगला क्वेश्चन, किस राज्य में देश की पहली द्रवीकृत प्राकृतिक गैस यानी कि एलएनजी बस का उद्घाटन किया गया? महाराष्ट्र।
मार्च 2024 में भारत में वैश्विक आध्यात्मिकता सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तेलंगाना के हैदराबाद में। मार्च 2024 में भारत निर्वाचन आयोग की राष्ट्रीय दिव्यांगन आइकन कौन बनी? शीतल देवी। किस राज्य में शिगमो उत्सव 2024 मनाया गया? गोवा में। जुलाई 2024 में किस देश में नौवें महिला cricket T twenty Asia cup का आयोजन किया जाएगा? श्रीलंका। पुलिस अनुसंधान व विकास ब्यूरो के नए महानिदेशक कौन बने? राजीव शर्मा। नेक्स्ट है, मार्च 2024 में दुनिया के पहले ओम के आकार के मंदिर का उद्घाटन कहाँ किया गया? राजस्थान के पाली में। अगला क्वेश्चन, मार्च 2024 में सेनेगल का अगला राष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया? बसीसेरो डियो मायो को। भारत पूरे देश में एक समय सुनिश्चित करने के लिए कौन सी घड़ी का उपयोग करेगा? परमाणु घड़ी का। अगला क्वेश्चन, डबलिंग इन डिप्लोमेसी नामक पुस्तक किसने लिखी? एस डी मुनि ने। फरवरी 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत की सबसे लंबी रेलवे सुरंग का उद्घाटन कहाँ किया? जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने किस राज्य में स्थित पौंग बांध वन्यजीव अभ्यारण्य की सीमाओं से एक किलोमीटर के क्षेत्र को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया है? हिमाचल प्रदेश। चर्चा में रहा पोम्पो रोग का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? आंसर हो जाएगा अनुवांशिकी रोग। अगला क्वेश्चन, 11 फरवरी 2024 को किसकी पुण्यतिथि पर समर्पण दिवस मनाया गया? पंडित दीनदयाल उपाध्याय। एक करोड़ घरों को प्रतिमाह 300 यूनिट मुफ्त बिजली उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार ने किस योजना की शुरुआत की? प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना। अलास्का के किस प्रायद्वीप में दुर्लभ वायरल बीमारी अलास्का पॉक्स से पहली मृत्यु की सूचना मिली? केनाई प्रायद्वीप। केंद्रीय शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने 11 फरवरी 2024 को दो दिवसीय 100 क्यूब स्टार्टअप कॉन्क्लेव का शुभारंभ कहाँ किया? आईआईटी भुवनेश्वर। गणतंत्र दिवस 2024 समारोह में कितने व्यक्तियों को वीरता के लिए राष्ट्रीय पदक से सम्मानित किया गया? दो। Next question, Uttarakhand high court की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी है? रितु बहारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, छियासठवें ग्रैमी अवार्ड्स 2024 में बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड किसने जीता है? दिस मोमेंट ने। इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांड बोट के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? रणवीर सिंह। नेक्स्ट है, राजस्थान हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? एम एम श्रीवास्तव। अगला क्वेश्चन, देश का पहला और सबसे बड़ा सर्वे पोत सर्वेक्षण जहाज भारतीय नौसेना में शामिल किया गया, इसका नाम क्या है? आईएनएस संधायक। अगला क्वेश्चन, भारत की सबसे बड़ी और अपनी तरह की पहली गतिशीलता प्रदर्शनी भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली के भारत मंडपम में। नेक्स्ट है, Kashmir travels in paradise on earth नामक पुस्तक के लेखक कौन है? रोमेश भट्टाचार्य। भारतीय नौसेना ने किस वर्ष को नौसेना असैन्य वर्ष के रूप में घोषित किया? 2024 को। जैसलमेर राजस्थान के पोखरण रेंज में किसके द्वारा 17 फरवरी को मेगा अभ्यास वायु शक्ति 2024 का आयोजन किया जाएगा? भारतीय वायुसेना।
January 2024 में किस देश की संसद ने स्वीडन को नाटो में शामिल किए जाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी? तुर्की। अगला क्वेश्चन, किस कंपनी ने दुनिया की पहली मिथेनॉल सक्षम कंटेनर जहाज को लॉन्च किया है? मार्सक। मलेशिया के सत्रहवें राजा कौन बने? सुल्तान इब्राहिम। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक समंदर मेरे अंदर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? संजीव कुमार जोशी। अजाली असोमनी किस देश के चौथी बार राष्ट्रपति बने? कोमोरोस के। अगला क्वेश्चन, भारत के किस स्थान पर छिपकली की एक नई प्रजाति अगस्त्यगामा एज की खोज की गई है? पश्चिमी घाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में ओम की आकृति वाला शिव मंदिर व आश्रम बनकर तैयार हुआ? राजस्थान। डेटा गोपनीयता दिवस 2024 कब मनाया गया? 28 जनवरी को। थीम है अपने डेटा पर नियंत्रण रखें, take control of your data. विश्व कुष्ठ दिवस 2024 कब मनाया गया? 28 जनवरी को। थीम है इसकी कुष्ठ रोग को हराओ, बीट लेप्रोसी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने एस सी एस टी छात्रों के लिए योग्य श्री पहल की शुरुआत की है? आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल। किस राज्य ने देश की पहली 100% इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी सेवा वायु की शुरुआत की? असम। किस देश में ग्यारहवें एशियन शॉटगन चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किया गया? कुवैत सिटी में। टॉप तीन देश है चीन, दूसरे नंबर पे चीनी ताइपे, तीसरे नंबर पे भारत। अगला क्वेश्चन, किस राज्य में भारतीय नौसेना का दूसरा वेरी लो फ्रिक्वेंसी संचार स्टेशन स्थापित होगा? तेलंगाना। अगला क्वेश्चन, किस देश ने बच्चों के लिए मलेरिया के खिलाफ दुनिया का पहला नियमित टीकाकरण कार्यक्रम शुरू किया? कैमरून। नेक्स्ट है, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2024 की थीम क्या है? विकसित भारत, भारत लोकतंत्र की मातृका। अगला क्वेश्चन, 26 जनवरी 2024 को गणतंत्र दिवस की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? पचहत्तरवीं। किस भारतीय क्रिकेटर को वर्ष 2022-23 के लिए पुरुष वर्ग में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर का पॉली उमरीगर पुरस्कार प्रदान किया गया? शुभमन गिल को। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी 2024 में हांगकांग को पीछे छोड़कर पहली बार विश्व का चौथा सबसे बड़ा शेयर बाजार कौन सा बना? भारत। टॉप तीन है अमेरिका, चीन, जापान। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी कि एनएचएआई ने इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रह प्रणाली की दक्षता बढ़ाने और टोल प्लाजा पर निर्बाध आवाजाही की सुविधा प्रदान करने के लिए किस पहल का शुभारंभ किया? एक वाहन एक फास्टैग। अगला क्वेश्चन, छः बार भारत की गणतंत्र दिवस परेड यानी कि 26 जनवरी में विदेशी मेहमान बनने वाला एकमात्र देश कौन सा बना? फ्रांस। किस देश ने अब तक की सबसे ऊंची कक्षा यानी कि 750 किलोमीटर में सुरैया उपग्रह का सफल प्रक्षेपण किया? ईरान। अयोध्या राम मंदिर में इक्यावन इंच ऊंची रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा किस तिथि को की गई? 22 जनवरी 2024 को। जनवरी 2024 में जी सेवन सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? युगांडा के कंपाला में। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने जनवरी 2024 में किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया है? अफ्रीका के कैप वर्डे को। अगला क्वेश्चन, किस देश में 19वीं शताब्दी का उत्सव गोरू जुदाई का आयोजन किया गया? नेपाल।
ग्वाटेमाला के नए राष्ट्रपति कौन बने? Bernardo Arevalo. Global fire power द्वारा जारी मिलिट्री स्ट्रेंथ रैंकिंग 2024 में भारत किस स्थान पर है? चौथे स्थान पर। टॉप तीन देश हैं, अमेरिका नंबर एक पे, रूस नंबर दो पे, चीन नंबर तीन पर। अगला क्वेश्चन, संयुक्त अरब अमीरात ने किसे अंतर्राष्ट्रीय खेल व्यक्तित्व पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया? ज्ञानी इन्फेंटिनो। नेक्स्ट है, तीन फरवरी 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस राज्य में तालाबीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है? ओडिशा में। विश्व कैंसर दिवस 2024 कब मनाया गया? चार फरवरी को। विश्व कैंसर दिवस 2024 की थीम है close the care gap, everyone deserve access to cancer care. विश्व वेटलैंड दिवस 2024 का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? मध्य प्रदेश के इंदौर में। नेक्स्ट है, किस राज्य में मसाले और पाक पाक जड़ी बूटियों पर कोडेक्स समिति का सातवां सत्र आयोजित किया गया? केरल के कोची में। नेक्स्ट है, पाँच दिवसीय पूर्वोत्तर भारत फिल्मोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? मणिपुर के इम्फाल में। नेक्स्ट है, किस स्पेस कंपनी ने प्रदूषणकारी तेल और गैस साइटों की निगरानी के लिए मीथेन सेट लॉन्च किया है? SpaceX America. किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को वर्ष 2024 में स्काईट्रैक्स से भारत और दक्षिण एशिया में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार मिला? जीएमआर हैदराबाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। और आपको बताना चाहता हूँ, विश्व में शीर्ष अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बना हमाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कतर। पृथ्वी का सबसे बड़ा digital camera legacy survey of space and time का निर्माण किसने किया? अमेरिका ने। नेक्स्ट है, institute of chartered accountants of India यानी कि आईसीएआई के नए अध्यक्ष कौन बने? रंजीत कुमार अग्रवाल। डॉक्टर अरविंद पनगड़िया की अध्यक्षता में सोलहवें वित्त आयोग की पहली बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस 2024 कब मनाया गया? 12 फरवरी को। थीम क्या है? कृत्रिम बुद्धिमत्ता, आर्टिफिशियल यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आर्थिक विकास के लिए उत्पादकता इंजन। इंग्लिश में होगा AI productivity engine for economic growth. Next है, भारत की स्पेस एजेंसी इसरो ने युवा वैज्ञानिकों के लिए किस कार्यक्रम को प्रस्तुत किया? युविका 2024। नेक्स्ट है, किस देश को विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 में प्रतिष्ठित नोवा गोवटेक प्राइज प्रदान किया गया? भारत को। भारत के सबसे उम्रदराज टेस्ट क्रिकेटर का निधन हो गया, इनका नाम क्या था? दत्ताजीराव गायकवाड़। नेक्स्ट है, दोस मोचे महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? लेह लद्दाख में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान के रूप में किसे चुना गया? रोहित शर्मा को। Indian railway catering and tourism corporation यानी कि आईआरसीटीसी के नए चेयरमैन और प्रबंध निदेशक कौन बने? संजय कुमार जैन। नेक्स्ट है, जलवायु परिवर्तन संकट को उजागर करने के लिए इरा, इरास्मस पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? अमिताभ घोष को।
लगातार तीसरी बार एशियाई क्रिकेट परिषद यानी कि एसीसी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? जय शाह को। अगला क्वेश्चन, खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2024 के चौथे संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? लेह, लद्दाख और जम्मू कश्मीर में। शुभंकर है स्नो लेपर्ड, she ने शी, संस्करण है चौथा। झारखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बने? चंपई सोरेन। एक फरवरी 2024 को अंतरिम बजट 2024 किसके द्वारा पेश किया गया? निर्मला सीतारमन जी के द्वारा। जाति आधारित जनगणना शुरू करने वाला भारत का दूसरा राज्य कौन सा बना? आंध्र प्रदेश। पहला राज्य कौन सा है? बिहार। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, फरवरी 2024 में भारत की कितनी आर्द्र भूमियों को रामसर स्थल के रूप में शामिल किया गया? आंसर हो जाता है पाँच। कौन कौन से हैं? अंक समुद्र पक्षी संरक्षण रिजर्व कर्नाटक में है, दूसरा है अघनाशिनी एस्चुरी कर्नाटक में है, तीसरा है मगधी केरे संरक्षण रिजर्व कर्नाटक में, चौथा है कराईवेटी पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में और पांचवा है लॉन्गवुड शोला रिजर्व वन तमिलनाडु में है। अगला क्वेश्चन, किस क्रिकेटर को उत्तर प्रदेश सरकार ने यूपी पुलिस में पुलिस उपाध्यक्ष यानी कि डीएसपी के पद पर नियुक्त किया है? दीप्ति शर्मा को। भारतीय सेना के लिए मोबाइल ब्रिज सिस्टम सर्वत्र को किसने लॉन्च किया? डीआरडीओ ने। किस राज्य में स्थित सूरत हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा मिला? आंसर हो जाता है गुजरात। अगला क्वेश्चन है, कारगिल के पर्यटन विभाग ने कहाँ पर जातीय खाद्य उत्सव ममनी महोत्सव का आयोजन किया? लद्दाख। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने किस केंद्र शासित प्रदेश में शांति के लिए एशियाई बौद्ध सम्मेलन 2024 की बारहवीं महासभा का उद्घाटन किया? नई दिल्ली। किस शहर में केंद्रीय आयुष मंत्री श्री सर्बानंद सोनोवाल ने अत्याधुनिक आयुष दीक्षा केंद्र की आधारशिला रखी? आंसर हो जाता है ओडिशा के भुवनेश्वर में। उत्तर प्रदेश के Ayodhya Dham junction railway station का उद्घाटन किसने किया? नरेंद्र मोदी जी ने। पहले नाम था अयोध्या जंक्शन। January 2024 में किस राज्य में मलयाराय जनजाति द्वारा मनाया जाने वाला उत्सव मकरा विलुक्कू उत्सव का आयोजन किया गया? केरल। टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट 2024 किसने जीता? रमेश बाबू प्रज्ञानंदा। भारतीय सेना ने एंड टू एंड सुरक्षित मोबाइल इकोसिस्टम विकसित किया, इसका नाम क्या है? संभव। संभव का फुल फॉर्म है secure army mobile Bharat version. Jammu Kashmir के बारामूला में झेलम स्टेडियम जाम्बा जोरा का नया नाम क्या है? General Bipin Rawat stadium. Lai Ching te किस देश के तीसरी बार राष्ट्रपति चुने गए? Taiwan. Gandhi a life in three campaigns नामक पुस्तक के लेखक कौन है? एम जे अकबर। January 2024 में भारत के किस शहर में दिव्य कला मेला 2024 का आयोजन किया गया? नागपुर में। किस शहर में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन किया? मुंबई, महाराष्ट्र। थीम है इसकी भारत के लिए हरित परिवर्तन को डिकोड करना। इंग्लिश में होगा decoding the green transition for India.
निशानेबाज अखिल श्योरान और अनीश भानवाला ने पोलैंड में आयोजित पोल, पोलिश ग्रैंड प्रिक्स 2024 में कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक जीता है। इंडियन वेल्स एटीपी मास्टर्स 1000 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? कार्लोस अल्काराज स्पेन के हैं। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए महानिदेशक कौन बने? सदानंद वसंत। किस देश ने चंद्र मिशनों का समर्थन करने के लिए क्यू क्याओ टू रिले उपग्रह को लॉन्च किया? आंसर हो जाता है चीन। अगला क्वेश्चन, सूरत डायमंड बोर्स का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? गोविंद ढोलकिया को। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, करप्शन परसेंटेज इंडेक्स यानी कि सीपीआई 2023 की रिपोर्ट के अनुसार किस देश में सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार है? आंसर हो जाएगा सोमालिया। और सबसे कम कहाँ पे है? डेनमार्क। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी यानी कि आईईए की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता में शीर्ष देश कौन सा है? चीन देश। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में नामीबिया से लाए गए चार चीतों की मौत किस जीवाणु के संक्रमण से हुई? आंसर हो जाता है सेप्टिसीमिया। अगला क्वेश्चन, टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में एक ओवर में छः छक्के लगाने वाले दुनिया के तीसरे खिलाड़ी दीपेंद्र सिंह ऐरी का संबंध किस देश से है? नेपाल। अगला क्वेश्चन, किस देश में बांग्ला नववर्ष पहला बैशाख मनाया गया? बांग्लादेश। अगला क्वेश्चन, केरल के कन्नूर में चकलिया समुदाय द्वारा बोली जाने वाली किस भाषा को विलुप्त की श्रेणी में रखा गया? मधिका। उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार महिला नामांकन में शीर्ष पर कौन सा राज्य है? केरल। अगला क्वेश्चन, किस राज्य ने काजी नींबू को राजकीय फल घोषित किया? असम। नेक्स्ट है, नौसेना अभ्यास मिलन का बारहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में। अगला क्वेश्चन, ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2024 किसने जारी की है? विश्व आर्थिक मंच ने। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस शहर में श्री खोडलधाम ट्रस्ट कैंसर अस्पताल की आधारशिला रखी? गुजरात के राजकोट में। पर्यटन मंत्रालय ने किस मंत्रालय के सहयोग से अमृत धरोहर क्षमता निर्माण योजना की शुरुआत की? पर्यावरण मंत्रालय। के शहर में डेजर्ट फेस्टिवल 2024 का आयोजन किया गया? राजस्थान के जैसलमेर में। थीम है बैक टू the desert. January 2024 में डकार रैली 2024 के सबसे उम्रदराज विजेता कौन बने? कार्लोस सेंच स्पेन के हैं। नेक्स्ट है, January 2024 में किस देश में दूसरा अंतर्राष्ट्रीय आयुष सम्मेलन का आयोजन किया गया? दुबई यूएई में। अगला क्वेश्चन, पूर्व सैनिकों के निस्वार्थ कर्तव्य और बलिदान के सम्मान में आठवां सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस 2024 कब मनाया गया? 14 January को।
एशिया का सबसे बड़ा नागरिक उड्डयन कार्यक्रम विंग्स इंडिया 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? बेगमपेट हवाई अड्डा कहाँ पर है? हैदराबाद। किस राज्य सरकार ने बेरोजगार युवाओं के लिए युवा निधि योजना की शुरुआत की है? कर्नाटक। January 2024 में डेनमार्क के नए सम्राट यानी कि राजा कौन बने हैं? Frederick X। अगला क्वेश्चन, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा विकसित आकाश न्यू जनरेशन मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ किया गया? ओडिशा के चांदीपुर में। किस छावनी बोर्ड को स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 का शीर्ष पुरस्कार मिला? महू कैंट, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, स्वामी विवेकानंद की जयंती के अवसर पर राष्ट्रीय युवा दिवस 2024 कब मनाया गया? 12 January को। थीम है सब कुछ आपके दिमाग में है, इंग्लिश में होगा it's all in the mind. Modi energising a green future नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? भूपेंद्र यादव ने। नेक्स्ट है, January 2024 में विश्वनाथ आनंद को पछाड़कर भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन बने? रमेश बाबू प्रज्ञानंद। भारतीय सेना ने जम्मू कश्मीर के राजौरी और पुंछ इलाके से आतंकवादियों का सफाया करने के लिए किस ऑपरेशन को शुरू किया? ऑपरेशन सर्व शक्ति। उत्तर प्रदेश के अयोध्या शहर में किस नदी पर भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित नाव चलाई जाएगी? सरयू नदी। नेक्स्ट है, January 2024 में किस राज्य में जलीकट्टू त्यौहार का आयोजन किया गया है? तमिलनाडु में। नेक्स्ट है, फ्रांस के सबसे युवा और पहले समलैंगिक प्रधानमंत्री कौन बने? गैब्रियल अटल। January 2024 में प्रतिष्ठित स्काई ट्रैक्स पुरस्कार में किस देश के चांगी हवाई अड्डे को 2023 के लिए विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब मिला? सिंगापुर। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, कौन सा देश जुलाई 2024 में पहली बार यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की मेजबानी करेगा? भारत। नेक्स्ट है, रक्षा मंत्रालय के नए महानिदेशक कौन बने? समीर कुमार सिन्हा। भारत की पहली स्वच्छ खाद स्ट्रीट प्रसादम का अनावरण किस राज्य में किया गया? उज्जैन, मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस देश में नौवें एशियाई शीतकालीन खेल 2025 का आयोजन किया जाएगा? चीन में। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में अत्याधुनिक सभागार अभिज्ञान को लॉन्च किया? गाजियाबाद। नेक्स्ट है, भारत और किस देश की नौसेना के बीच पहला द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास जिसका नाम है अयुथाया का आयोजन किया गया? थाईलैंड में। नेक्स्ट है, फीडे विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता? मैग्नस कार्लसन नॉर्वे के हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य में आयोजित कार्बी युवा महोत्सव 2024 की पचासवीं वर्षगांठ में भाग लिया? आंसर हो जाएगा आंगलोंग असम। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस 2024 कब मनाया गया? 11 अप्रैल को। 2024 की इसकी थीम है मातृ स्वास्थ्य देखभाल में समानता, किसी माँ को पीछे ना छोड़ना। इंग्लिश में होगा equity in maternal health care, leaving no mother behind. अगला क्वेश्चन, किस देश ने पहली बार अपनी जहाज आधारित रक्षा प्रणाली सी डोम तैनात की है? इसराइल।
अगला question, US India tax forum का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा तरुण बजाज को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में चैत्र शुक्ल प्रतिपदा को, को साजीब चेयुरा ओबा नववर्ष त्यौहार कहाँ मनाया गया? आंसर हो जाएगा मणिपुर में। अगला क्वेश्चन, सुविधा पोर्टल किसने लॉन्च किया? भारत निर्वाचन आयोग यानी कि ईसीआई ने। नेक्स्ट है, किस देश के 111 वर्षीय जॉन एल्फ्रेड टिनिसवुड को दुनिया का सबसे बुजुर्ग व्यक्ति घोषित किया गया? आंसर हो जाएगा ब्रिटेन के। एफ वन जापानी ग्रैंड प्रिक्स 2024 किसने जीती? मैक्स वेरस्टैपन ने। नेक्स्ट है, मानव अधिकार की सार्वभौमिक घोषणा पर पचहत्तरवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया गया? ओडिशा के भुवनेश्वर में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, वरिष्ठ नागरिकों को आर्थिक और सामाजिक दृष्टिकोण से ऊपर उठाने के लिए किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री वयोश्री योजना 2024 की शुरुआत की? महाराष्ट्र। नेक्स्ट है, किस राज्य ने आपदा चेतावनी डिवाइस नीतीश को लॉन्च किया है? बिहार ने। नीतीश का पूरा नाम है novel initiative technological intervention for safety of human lives. Next है हमारा क्वेश्चन, फरवरी 2024 में नई दिल्ली में सांस्कृतिक समारोह विविधता का अमृत महोत्सव का उद्घाटन किसने किया? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने। नेक्स्ट है, किस देश में दुनिया का सबसे ऊंचा राम मंदिर बनेगा? आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया में। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है ना, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। पार्ट वन ज़रूर देख लेना और साथ में eBOOK ज़रूर बाय कर लेना प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, किस राज्य में थाई पूसम महोत्सव 2024 का आयोजन किया गया? तमिलनाडु। टाटा ने भारत की पहली प्राइवेट हेलीकॉप्टर असेंबली लाइन स्थापित करने के लिए किसके साथ समझौता किया? एयरबस के साथ। नेक्स्ट है, किस राज्य में सांबर महोत्सव 2024 का आयोजन किया गया? राजस्थान के कच्छ में। नेक्स्ट है हमारा question, tennis tournament ATP doubles ranking में विश्व नंबर एक स्थान पर पहुंचने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति कौन बने? रोहन बोपन्ना। नेक्स्ट है, किस देश की राष्ट्रपति बाल उत्पीड़न क्षमा घोटाले के चलते अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? आंसर हो जाएगा कैटालिन नोवाक, हंगरी की। विश्व रेडियो दिवस 2024 कब मनाया गया? 13 फरवरी को मनाया गया, ठीक है। थीम है इसकी रेडियो और century informing, entertaining and educating. फरवरी 2024 में चेन्नई एटीपी ओपन 2024 में पुरुष एकल खिताब किसने जीता? सुमित नागल ने। भारत के किस राज्य में दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र को स्थापित किया गया है? तेलंगाना के हैदराबाद में। फ्रेंड्स, ये आपको मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट 445 क्वेश्चन करवाए। I hope आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लगती है। फ्रेंड्स, अब आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट है जिसका आंसर आप सभी ने कमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2024 कब मनाया गया? इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। दूसरा क्वेश्चन है, जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। और आपको बताना चाहता हूँ, January से लेके अब तक के जितने भी Current Affairs का अगर आपने रिवीजन करना है तो उसके लिए आप मोबाइल एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए Ravi Study GK नाम से, ठीक है। Ravi Study GK नाम से मोबाइल एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। यहाँ पे आपको फ्री टेस्ट वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे जाके आप डेली Current Affairs का टेस्ट लगा सकते हो फ्री में। डेली के 20 क्वेश्चन यहाँ पे अपडेट किए जाते हैं, ठीक है। आपको वीडियो कैसी लगी आप सभी ने अपना कमेंट बॉक्स में फीडबैक देना है फ्रेंड्स, ठीक है। और आपको बताना चाहता हूँ कि आपके Ravi Sir की eBOOK की वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पे जाके आप current affairs, polity, history, geography हर सब्जेक्ट की बुक को बाय करके अपने exam की तैयारी को बहुत मजबूत बना सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे आपको जीके का Polity, History, economics, all subject की बुक मिल जाती है। मतलब कम टाइम में आप किसी भी exam की तैयारी कर सकते हो। बेस्ट कंटेंट रखा है आपके Ravi Sir ने अपनी eBooks में, ठीक है। और आप Current Affairs का चैनल है हमारा current affairs by Ravi, जहाँ पे मैं डेली की 20 क्वेश्चन की क्लास ले रहा हूँ डेली Current Affairs के कम टाइम में, तो आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो Current Affairs में एक्सपर्ट बनने के लिए, ठीक है। मतलब इतना बेस्ट मैं आपको पढ़ा दूंगा फ्रेंड्स, exam में ना आपका एक भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है, ठीक है। मतलब यूट्यूब की ये पहली क्लास है जहाँ पे 20 क्वेश्चन पढ़ाए जा रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.